नमस्कार मित्रों, मैं हूँ अशोक वर्मा, आप देख रहे हैं TV20 NEWS। आप सभी प्रिय दर्शकों को TV20 NEWS परिवार की तरफ से छठ पूजा की ढेर सारी शुभकामनाएँ। अब रुख करते हैं आज की खबरों की तरफ।
इस खबर के प्रायोजक हैं Shanti group of institution, Amaura Gosai की बाजार, AZAMGARH, जिसके प्रबंधक हैं दीपक राय। AZAMGARH के अतरौलिया स्थित खाद्य विभाग द्वारा बनाए गए धान क्रय केंद्र पर एक भी छटाक धान की खरीदारी नहीं हो पाई। वहीं किसानों की धान की फसल बारिश की वजह से बर्बादी के कगार पर है। धान क्रय केंद्रों पर 17% नमी वाले धान की ही खरीदारी का मानक रखा गया, जिसे लेकर किसानों में काफी चिंता व्याप्त है, क्योंकि धान की फसल पहले से ही पानी में डूब चुकी है। ऐसे में धान क्रय केंद्रों पर भी लोगों को परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। वहीं क्रय केंद्र पर सारी व्यवस्थाओं के बावजूद भी धान की खरीदारी के लिए कोई किसान नहीं आ रहा है। बुधवार को विपणन केंद्र पर एक किसान धान द्वारा धान बेचा गया, जो 16 कुंटल के करीब रहा। धान विक्रय के लिए किसानों ने रजिस्ट्रेशन भी बहुत कम संख्या में कराया है, तो वही किसानों के लिए क्रय केंद्र पर बैठने की व्यवस्था, शुद्ध जल की व्यवस्था, हवादार पंखे तथा हैंड सैनिटाइजर की व्यवस्था मौजूद है। अतरौलिया खाद्य विभाग द्वारा बनाया गया धान क्रय केंद्र पर मौजूद सौरभ द्विवेदी ने बताया कि बुधवार को इस क्रय केंद्र पर 15 कुंटल 60 किलो धान की खरीदारी एक किसान से हुई है। आज सुनाते हैं कि सौरभ द्विवेदी एएमओ ने क्या कुछ कहा।
सौरभ द्विवेदी।
सर ये कौन सा धान केंद्र है?
ये अतरौलिया धान क्रय केंद्र खाद्य विभाग का।
सर ये जैसे एक नवंबर से धान केंद्र स्टार्ट हो गया आपके यहाँ कितने किसान आ रहे हैं, कैसे आ रहे हैं, इसके बारे में बताइए।
जी, एक नवंबर से। जी, किसान रोज आ रहे हैं, वो अपना उनसे कहा जा रहा है कि धान साफ सुथरा करवा के सुखा के, और चूँकि सरकार का मानक सत्रह परसेंट नमी है, उससे कम नमी का गेहूँ धान यहाँ लिया जाएगा। उनको पूरी सुख सुविधा यहाँ दी जा रही है। कल एक किसान की खरीद की गई पंद्रह कुंटल साठ किलो धान की क्वालिटी अच्छी थी और सभी किसान बंधुओं से अपील है कि वो अपने धान को साफ सुथरा करा के क्रय केंद्र पर ले आवें, जिससे सरकार उन्नीस सौ चालीस रुपया उचित मूल्य कृषकों को दे।
किसान के लिए सर क्या व्यवस्था है आपके यहाँ?
किसान के लिए यहाँ बैठने की, पानी पीने की कोविड हेल्प डेस्क बना हुआ है, कोरोना का पूरा प्रोटोकॉल का पालन किया जा रहा है और सारी सुविधाएँ यहाँ क्रय केंद्र पर उपलब्ध हैं।